हर हर महादेव। आप सभी भक्तों को आज हम सुनाने वाले हैं भगवान भैरव जी महाराज के बारे में। भगवान भैरव जी महाराज का जन्म कैसे हुआ और उनके माता पिता कौन है। आप सभी हमारे YouTube channel पर नए हैं तो धार्मिक पौराणिक कथाएं सुनने के लिए आपको हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करना चाहिए और वीडियो पसंद आए तो आप लाइक और शेयर भी करें। देखा जाए तो भैरव शब्द का अर्थ ही है हरना और जगत का भ्रमण करना है, और ऐसा भी कहा जाता है कि भैरव शब्द में ब्रह्मा विष्णु महेश तीनों की शक्ति भी शामिल है और भगवान भेरुजी महाराज को शिव के गण और माता पार्वती के अनुसार भी माने जाते हैं। हिंदू धर्म के अनुसार भेरुजी का महत्व बहुत ज्यादा है और शास्त्रों के अनुसार बताया जाता है कि शिव के रुधिर से भैरू का जन्म हुआ है। उसके बाद में रुधिर के दो भाग हुए। पहला भाग का नाम बटुक भैरव के नाम से जाना जाता है और दूसरे भाग का नाम काल भैरव के नाम से जाना जाता है। मुख्य रूप से दो रूप बताए जाते हैं भगवान भेरुजी महाराज के और शास्त्रों और पुराणों के अनुसार भगवान शिव के पांचवें अवतार भेरुजी महाराज को बताया जाता है और लोक जीवन में भेरुजी महाराज को भैरू बाबा, मामा भैरव नाथ भैरव आदि नामों से जाना जाता है और समाज के कुल देवता के रूप में भी पूजा जाता है और जगह जगह पर इनके स्थापना भी मिलती है। में भेरुजी महाराज का सबसे बड़ा मंदिर उज्जैन में बताया जाता है, महाकाल भैरव के नाम से है, जिसे लोग काल भैरव के नाम से भी जानते हैं और दूसरा मंदिर बटुक भैरव नाथ लखनऊ में स्थित है। है इसके अलावा भगवान भैरव जी महाराज को शक्तिपीठों के पास भी भैरव मंदिर के नाम से जाना जाता है और उनकी वहां भी स्थापना मिलती है और ऐसा माना जाता है कि केवल भैरव भक्ति से ही शनि महाराज का प्रकोप शांत किया जा सकता है। पुराणों के अनुसार पूजा का वार नियुक्त किया गया है। रविवार, शनिवार, मंगलवार तीन बार भेरुजी के प्रमुख बताए गए हैं कि भैरवनाथ को समस्त देवता भी माना जाता है और पूरे भारत, श्रीलंका और तिब्बती बौद्ध धर्म भी इन्हें पूजते हैं। भेरुजी महाराज का सबसे बड़ा मंत्र भैरवाय नमो बताया जाता है। जय श्री राम। यह थी कहानी भगवान भैरव जी का जन्म कैसे हुआ। आपको यह वीडियो अच्छी लगे तो आप सभी हमारे YouTube channel को लाइक और शेयर जरूर करें। जय श्री राम, जय श्री कृष्ण, हर हर महादेव।